हेलो एवरीवन, हमने अल्कोहल बनाने की विधियों की बात की। अब इसके बाद हम बात करेंगे अल्कोहल के भौतिक गुणों की, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की। तो हम कुछ बेसिक फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात कर लेते हैं, जैसे कि कार्बन एक से लेके ग्यारह, सी वन से सी इलेवन तक के जो अल्कोहल होते हैं वो तीखी गंध वाले वाष्पशील द्रव होते हैं, और सी ट्वेल्व और इससे आगे के से सदस्य मोम जैसे सेमी सॉलिड ठोस होते हैं, मोम जैसे ठोस होते हैं। सामान्यतः अल्कोहल की प्रकृति स्वापक होती है, जैसे आप जानते हैं कि नशीली प्रकृति होती है इसकी, और यह हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्व सिस्टम को शिथिल कर देता है, प्रभावित करता है, जिससे बेहोशी जैसे भाव उत्पन्न होते हैं। हम अगर बात करें मेथेनॉल की, C H three O H की, तो उसकी थोड़ी मात्रा में सेवन करने से, मेथेनॉल का थोड़ी मात्रा में सेवन करने से अंधापन आता है। और तृतीयक अल्कोहल को शापित अल्कोहल कहते हैं, इसका उपयोग सम्मोहन में और शामक क्रियाओं में किया जाता है। अब अगर हम बात करें अल्कोहल के अगले गुण की, तो वह महत्वपूर्ण गुण है विलेयता का। चूँकि अल्कोहल में OH समूह उपस्थित होता है, ये ROH है, यहाँ ऑक्सीजन पर आंशिक ऋणावेश होता है और हाइड्रोजन पर आंशिक धनावेश होता है, इसलिए ये OH समूह ध्रुवीय होता है और ध्रुवीय होने के कारण अल्कोहल जल के साथ हाइड्रोजन बंध बनाता है। इसलिए जल के साथ बनाए जाने के अंतर अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध बनाए जाने के कारण अल्कोहल जल में विलय होता है। जनरली एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जल की तुलना में पेट्रोल का और अल्कोहल दोनों का घनत्व कम होता है, लेकिन पेट्रोल में लगी आग पानी से नहीं बुझती, अल्कोहल में लगी आग पानी से बुझ जाती है। क्यों? ध्यान से सुनेंगे आप। इस परिस्थिति हम में हम आंसर दे सकते हैं कि अल्कोहल जल से हाइड्रोजन बंध बनाने के कारण, अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध बनाने के कारण पानी में घुल जाता है, इसलिए अल्कोहल में लगी आग पानी से बुझ जाती है, जबकि अल्कोहल का घनत्व पानी से कम होता है फिर भी। लेकिन पेट्रोल में लगी आग पानी से नहीं बुझती, क्योंकि पेट्रोल जल के साथ किसी प्रकार का हाइड्रोजन बंध नहीं बनाता और उसका घनत्व कम होने के कारण वह पानी पर तैरने लगता है, इसलिए पेट्रोल में लगी आग पानी से नहीं बुझती। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें तो बात आता है कि अल्कोहल का क्वथनांक जो होता है वो संगत ईथर से या हाइड्रोकार्बन से या हेलोअल्केन से अधिक होता है। उसका भी रीज़न सेम है, अल्कोहल के अणु परस्पर अंतरणुक हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़ जाते हैं OH बंध की ध्रुवता के कारण, इसलिए इनके मॉलिक्यूल्स पास में आ जाते हैं और अंतरणुक हाइड्रोजन बंध के कारण इनका क्वथनांक संगत ईथर से, संगत एल्केन से, संगत हेलो अल्केन से अधिक हो जाता है। ऐसे एक क्वेश्चन और बनता है कि जल अल्कोहल का घनत्व संगत ईथर से या संगत हेलो अल्केन से अधिक क्यों है? उसका भी सेम आंसर है कि इसका क्वथनांक और घनत्व दोनों अपने संगत ईथर से अधिक हो जाता है क्योंकि अल्कोहल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। ये इसकी बेसिक फ़िज़िकल फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ की बात थी। अब इसके बाद में मैं आप लोगों को कुछ टास्क के लिए क्वेश्चन दे रहा हूँ, जिसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे और आप इन क्वेश्चंस के आंसर तब तक ढूँढने की कोशिश करें। पहला क्वेश्चन लिखिए कि अल्कोहल में लगी आग पानी से बुझ जाती है क्यों? इसका आंसर मैंने आपको इसी वीडियो में बताया। अगला अगर मैं क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो हम क्वेश्चन लिखते हैं कि जल की तुलना में अल्कोहल की प्रकृति दुर्बल अम्लीय क्यों है? आपके लिए ये क्वेश्चन है जिसे आप ढूंढेंगे और अगले वीडियो में हम इस क्वेश्चन से हमारे वीडियो की शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए all the best, thank you.